ऐश्वर्या राय की बेटी Aaradhya Bachchan का transformation देखकर लोग हैरान रह गए हैं। 12 साल की आराध्या की खूबसूरती से लोगों की नजरें नहीं हट रही हैं। आराध्या में अचानक से बड़ा बदलाव हो गया है और वह और भी ज्यादा सुंदर लगने लगी हैं। आराध्या ने खूबसूरती में अपनी मां ऐश्वर्या राय को भी टक्कर दे दी है। ये पहला मौका है कि इतने सालों में आराध्या का ऐसा transformation हुआ है। हाल ही में अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट के प्री वेडिंग बैश में पूरा परिवार शामिल हुआ था। इस दौरान पार्टी में आराध्या अपनी मां ऐश्वर्या और पापा अभिषेक बच्चन के साथ खूब एंजॉय करते देखी गई। अंबानी की पार्टी में आराध्या ने व्हाइट कलर का लहंगा चोली पहना था। उनके इस लहंगे में सिल्वर स्वारोवस्की का हैवी वर्क था। इस ड्रेस में आराध्या बेहद खूबसूरत नजर आ रही थी। यही नहीं, आराध्या ने अपने इस लुक के लिए हेयर स्टाइल भी चेंज किया था। हमेशा बैंग्स वाले हेयर स्टाइल में नजर आने वाली आराध्या पार्टी में बीच की मांग निकाले हुए दिखीं। लाइट मेकअप और खुले बालों में आराध्या बहुत प्यारी लग रही थी। उन्होंने अपने इस लुक को इयरिंग और गले में हल्के से सेट के साथ कंप्लीट किया था। इस लुक में आराध्या काफी मैच्योर और प्यारी लग रही थी। आराध्या का यह लुक देखकर लोग उनसे अपनी नजरें नहीं हटा पा रहे हैं। आराध्या अपने इसी लुक के साथ जामनगर के एयरपोर्ट से मुंबई के लिए रवाना हुई। आराध्या का यह transformation देख लोगों का कहना है कि वह बिल्कुल 90s वाली ऐश्वर्या राय लगने लगी हैं। ऐश्वर्या दुनिया की सबसे खूबसूरत महिलाओं में से एक मानी जाती है। उनकी खूबसूरती को आज भी कोई टक्कर नहीं दे पाता। बड़ी-बड़ी हीरोइनें उनके जैसा बनना चाहती हैं, लेकिन लगता है कि ऐश्वर्या को टक्कर देने के लिए उन्हीं की बेटी आ गई है। महज 12 साल की उम्र में आराध्या अपने लुक में काफी मैच्योर लगने लगी हैं। आराध्या का जन्म 16 नवंबर 2011 को हुआ था। आराध्या के इस लुक की चर्चा चारों तरफ हो रही है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन दबाना न भूलें।